तो इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ रिगार्डिंग एसेट जो भी एलोकेट होते हैं उसको ट्रैक कैसे कर सकते हैं, because बहुत सारा कमेंट जो है रिसीव हो रहा था रिगार्डिंग that कि एसेट जो है जो भी Cognizant हुआ, इन्फोसिस हुआ, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है भेज चुकी है, लेकिन उसको ट्रैक कैसे किया जाए। सो बेसिकली आप जब ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू जो है आपका एसेट जो है डिस्पैच होता है आपके एड्रेस के लिए, आपके लोकेशन के लिए, तो आपको बेसिकली एक मैसेज आता है कुरियर सर्विस के थ्रू, जिसमें आपको ट्रैकिंग आईडी वगैरह जो है दिया रहेगा कि आपको जो है कुरियर सर्विस के द्वारा ही जो है वो ट्रैकिंग आईडी आएगा और बेसिकली मैनेजर के थ्रू भी आपको बोला जाएगा कि your asset has been dispatched to your location. So आपको जो है वो बताया जाएगा। सो जिस दिन डिस्पैच होगा उस दिन वो आपको बता देंगे। बेसिकली अगर आप पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं, वैसे बेसिकली वो लोग बता ही देते हैं। सो उस ट्रैकिंग आईडी के थ्रू जो है आप जो है एसेट को ट्रैक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कितना दिन पहुंचने में लगेगा बेसिकली। सो वो मेल, वो मैसेज जो है आपको किसी भी कुरियर सर्विस के थ्रू आ सकता है, जिस कुरियर सर्विस के थ्रू जो है आपका एसेट जो है डिस्पैच हुआ है। सो ये वीडियो बनाने का बस एक ही रीज़न है, लाइक बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट है, लाइक बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट है डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन में जिसका जो है अभी वर्क फ्रॉम ऑफिस रिक्वायर्ड ही नहीं है। इवन बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं मेरे जो कि अभी तक उन लोग को आरटीओ का मेल नहीं आया, यानी कि उन लोगों का एटलीस्ट जो है मैं बोलूँगा अगस्त तक जो है वर्क फ्रॉम होम चलने वाला है, एटलीस्ट मैं बोल रहा हूँ। सो बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट है जिसमें रिक्वायरमेंट ही नहीं वर्क फ्रॉम ऑफिस का, यानी कि क्लाइंट फोर्स ही नहीं कर रहा है कि ऑफिस जो है ऑफिस में आकर के काम करो। सो बहुत सारे ऐसे भी प्रोजेक्ट है जिसमें जो है ऑलरेडी बुला चुकी है बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को, और बेसिकली जो भी एम्प्लॉयज़ को बुला चुकी है वो जा कर के वहाँ पे ऑफिस में वर्क कर रहे हैं। सो ये डिफरेंट सिचुएशन है, उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा लेटर वीडियोज़ में। सो इस वीडियो में मैं बता दूँ, like for different project different ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जो कि एसेट जो है घर पे भेज रही है because of work from home scenarios for those projects. So जो भी work from home scenarios project है उसके लिए जो आपको वर्चुअली ऑनबोर्डिंग वगैरह हो रही है अभी भी फ़िलहाल, और अभी चलेगी। जो भी प्रोजेक्ट के लिए रिक्वायर्ड नहीं है अभी वर्चुअली ऑनबोर्ड होगी, because जो भी प्रोजेक्ट के लिए मैंडेटरी है वो लोग तो जा चुके हैं, तो वो सारे जो भी जा चुके हैं एम्प्लॉयज़ को एक्यूमुलेट करने में थोड़ा जो है टाइम लगेगा, जिसकी वजह से जिसका मैंडेटरी नहीं है उसको थोड़ा लेट से बुलाएंगे। तो इस केस में लाइक जैसे कि मैंने बोला, लाइक आपको जो है मोबाइल पे ही कुरियर पार्टनर के थ्रू जो है आपको मैसेज आएगा, जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर आपने दिया था। तो बेसिकली जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं एक सीट है जिस, तो बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट है जिस पे जो है जो भी एसेट वगैरह रिक्वायर्ड होती है उसके लिए सेपरेटली एक मेल भेजते हैं कि आपको एसेट भेजा जाएगा, आप प्लीज़ प्रोवाइड your address. तो ये जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें जो है लिस्ट ऑफ लाइक एड्रेस वगैरह जो है प्रोवाइड करना है, कंप्लीट एड्रेस जहाँ पे आपको वर्क फ्रॉम होम एसेट जो है प्रोवाइड होगा। सो इस तरह से जो है डिफरेंट प्रोजेक्ट में डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन में जो है अभी भी जो है घर पे ही मिल रही है ताकि वर्क फ्रॉम होम कर सके।
और बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें जो है बहुत सारे लोगों को desktop दे के रखी थी और desktop जो है वो अब hybrid model जैसे स्टार्ट होगा तो desktop पॉसिबल नहीं है डेली ऑफिस लेकर के जाना और वापस ऑफिस लेकर के आना। तो इस सिचुएशन में like Cognizant also like different organization जो है desktop को रिप्लेस करके जो है laptop प्रोवाइड कर रही है। तो उस सिचुएशन में भी अभी फ़िलहाल के लिए जो है laptop जो है वर्क फ्रॉम घर पे ही जो है डिलीवर हो रही है। ये सब जो है आप ट्रैक कर पाएंगे। बेसिकली आपको सबसे पहले तो मेल वगैरह जो है इंटरनल मेल आ जाएगा। आप अगर न्यू कैंडिडेट है तो आपको जो है पर्सनल मेल आईडी जो भी प्रोवाइड किए थे उस मेल में आ जाएगा, अगर आपका एक्टिवेट नहीं हुआ है ऑफिस मेल तो। और जैसे कि मैंने बताया मोबाइल पे आपको जो है कुरियर पार्टनर के थ्रू जो है मैसेज आ जाएगा और जो भी ट्रैकिंग आईडी है वो आ जाएगा। तो इस तरह से जो है आप ट्रैक कर पाएंगे और अपने एसेट को लोकेट कर पाएंगे किस पोजीशन पे है। और बेसिकली मैं बात करूँ सबसे बेस्ट तरीका होता है अगर आपको अभी भी मैसेज वगैरह कुछ नहीं, मेल वगैरह नहीं आया तो आप डायरेक्टली POC जो भी होते हैं या फिर मैनेजर जो भी है उससे कांटेक्ट कीजिए, प्रोजेक्ट मैनेजर से कांटेक्ट कीजिए। सो वो जो है डेफिनेटली आपको बताएंगे इन शॉर्ट लाइक जो भी ट्रैकिंग आईडी है या फिर जो भी डिस्पैच हुआ है कि नहीं आपके लिए जो भी एसेट है, सो वो सब डिस्कस जो है कर सकते हैं आप POC और प्रोजेक्ट मैनेजर से। सो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और जो है किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। Let's meet another video, till then take care.